तो हेलो दोस्तों, welcome back to another video. मैं हूं आपका दोस्त राहुल, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी लोगों का DAILY VLOGS में। दोस्तों सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए मैं वापस गंजा हुआ हूं। बहुत सारे लोगों के बार बार क्वेश्चन आ रहे थे कि भाई क्या इससे स्किन ब्लैक होती है, भाई हम कैसे डर्मा रोलर यूज़ करें, भाई लोशन किस तरीके से लगाना है, हेयर वॉश कैसे करना है, मेरे सर में हेयर फॉल हो रहा है। इस सब के लिए दोस्तों मैंने ये चैनल बनाया था और मैं दोबारा से neo hair lotion basic से स्टार्ट करने वाला हूँ। मैं आप लोगों को टिप एंड ट्रिक्स देने वाला हूँ जिससे आपकी हेयर लाइन के साथ साथ आपकी हेयर रिग्रोथ बहुत अच्छी हो जाएगी। दोस्तों हमारी जो जनरेशन चल रही है अभी इस समय बहुत सारे लोग गंजेपन के शिकार हो चुके हैं। वो चाहते हैं कि उनका रिजल्ट बहुत अच्छा है neo hair lotion लगाने के बाद, पर उनको टेक्निक नहीं पता, उनको नहीं पता किस तरीके से इसको यूज़ करना है, किस कितने बार इसको यूज़ करना है, कौन सा डर्मा रोलर यूज़ करना है। तो बताऊंगा मैं इस चैनल में। दोस्तों अगर आप भी गंजेपन के शिकार हो तो वीडियो को अभी लाइक कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको वीडियो की अपडेट मिलती रहे और आप भी चैनल के साथ बने रहे। तो दोस्तों हम यूज़ करने वाले स्टार्टिंग में जो हमारा महीना होगा उसमें हम लोग यूज़ करेंगे दोस्तों one M M, sorry zero point five M M, उसके बाद वन एम एम और उसके बाद वन पॉइंट फाइव एम एम। दोस्तों आप लोगों को बताता चलूँ कि हम लोग यूज़ करने वाले हैं neo hair oil lotion, जो कि बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। बहुत सारे लोगों के इसके इससे बाल आए हैं। मेरे इवन मेरी हेयरलाइन बहुत पीछे हो गई थी, अब बहुत अच्छी हेयरलाइन देखने को आप लोगों को मिलेगी। तो दोस्तों किस तरीके से डर्मा रोलर यूज़ करना है देख लीजिए आप। सबसे पहले आप डर्मा रोलर को ऐसे पकड़ेंगे और अपने स्काल्प में, ये स्काल्प होता है दोस्तों, ठीक है, ये स्काल्प होता है आपका, आपको स्काल्प में दोस्तों इस तरीके से, इस तरीके से आपको अपने सर पे लगाना है। दोस्तों ज़्यादा तेज मत करना वरना आपकी स्किन से ब्लड निकलने लग जाएगा और आपको बहुत पेन होगा। इसको हल्के हाथ से अपने पूरे स्काल्प में इस तरीके से आना है। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आपको आराम आराम से दोस्तों पूरे हेड में इस जगह से पकड़ना है इसको, इस जगह से, ये इस जगह से, और इसको पूरे स्काल्प में इस तरीके से जो है आपको हल्के हल्के हाथ से इसको इस तरीके से रगड़ना है। दोस्तों इससे क्या होता है, इससे आपकी ब्लड सर्कुलेशन एक तो बहुत तेज़ी से बढ़ने लगती है और दूसरे आपके सर में छोटे-छोटे जो होल बनेंगे वो आपके सर पे neo hair oil lotion को डलवा देंगे। समझ रहे हो? कहने का मतलब ये है कि जितना ज़्यादा अच्छे से आप इसको करते हो उतना ज़्यादा अच्छे से स्काल्प में आपके तेल पहुंचेगा। बताऊंगा तेल किस तरीके से यूज़ करना है। पहले आप इसको कम से कम करीब करीब दोस्तों आपको एक से डेढ़ मिनट इसको लगाना है इस तरीके से, ठीक है। अब ध्यान रखना ये जो आपका वी बन रहा है इस जगह पर और इस जगह पर और ये आपकी हेडलाइन पे किस तरीके से मारना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। इसको आपको इस तरीके से, फिर आपको इस तरीके से, ओके, इस तरीके से।
इस तरीके से। अब देखिए दोस्तों, ये देखिए मेरा ये स्किन जो है, देखिए आपको दिख रहा होगा काला है ये, और ये अभी वाइट है। और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई ये काला हो जाता है, ये दिखाऊँगा दोस्तों वीडियो में, बने रहना आप। 20 दिन बाद 30 दिन बाद मेरा स्किन ऐसे ही रहेगा, क्योंकि मेरे को टेक्निक पता है, मैं नहीं गलती करता, आपको भी नहीं करने दूंगा, बेफिक्र रहिए। बस ध्यान रखना, तेल लगाने से पहले 15 मिनट पहले और 15 मिनट बाद तक आपके सर में पसीना नहीं आना चाहिए और कोई भी पानी की बूंद नहीं लगनी चाहिए। दोस्तों डर्मा रोलर हमने मार चुका है पूरे स्काल्प में, अगर आप चाहते हो तो और भी मार सकते हो, पर मैं सिर्फ एक मिनट तक मारूंगा। उसके बाद दोस्तों इसको आपको किस तरीके से मारना है, पहले हम मारेंगे चार स्प्रे। ओके, चार स्प्रे कैसे मारने हैं देखिए, एक वी में मारेंगे, वी में मारने के बाद हल्के हाथ से इसको इस तरीके से चलाएंगे, ठीक है। अब एक बिल्कुल बीचों बीच, बिल्कुल बीचों बीच मारा, ठीक है। अब एक इस वी में जो ये आपका स्काल्प में है, ये मारा वी में, ठीक है। और एक मारेंगे आप बिल्कुल टटरे में पीछे। मारने के बाद दोस्तों हल्के हाथ से इसको, बिल्कुल हाथ आपके साफ होने चाहिए, हल्के हाथ से आप इसको पूरे स्काल्प में इस तरीके से रगड़ना, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये जो आपकी लाइन है यहाँ पर बहुत अच्छे से आपको लगाना है। अगर तेल कम पड़ रहा है दोबारा एक, आप एक स्प्रे और मार सकते हो। दोस्तों ये हो गया। अब चार स्प्रे आप मार चुके हो, अब आपको दो स्प्रे मारने, देखिए किस तरीके से मारने हैं। ये एक स्प्रे, ये दो स्प्रे, दो स्प्रे मार दिए। लास्ट स्प्रे बहुत ध्यान रखना, एक स्प्रे मारोगे आप बिल्कुल बीचों बीच, बस। और दोस्तों ये आपके हो चुके हैं आपके टोटल सात स्प्रे। अब आपको क्या करना है, हल्के हाथ से अब आपको डर्मा रोलर मारना है। इस त, इस इस समय आप जो डर्मा रोलर मारोगे थोड़ा तेज मारना, ताकि जो आपके जितने भी छोटे छोटे आपके पहले होल बने थे वहां पर आपका तेल पहुंच जाए। दोस्तों इस तरीके से आपको करना है बस। दोस्तों यही है टेक्निक, सिर्फ आपको यही सुबह शाम करना है। अब आपको लगता है कि भाई ये तो बहुत टाइम टेकिंग है, दोस्तों नहीं। अगर आप गंजेपन के शिकार हो चुके हो, चौबीस पच्चीस साल के हो, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको ये करना है। अगर आप ये करते हो तो मैं गारंटी ले रहा हूँ, rahul_panwar5 guarantee लेगा कि आपके हंड्रेड एंड टेन परसेंट बाल आएंगे। दोस्तों मैं आप लोगों के लिए गंजा हुआ हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना, मेरे को मोटिवेशन मिलती है। मेरे घर वाले मेरे को गाली दे रहे कि दोबारा गंजा क्यों हो गया, पर मैं सिर्फ अपने सब्सक्राइबर आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को अच्छे से मैं सिखा सकूं, इसलिए मैं दोबारा गंजा हुआ हूँ। मैं आशा करता हूँ मेरे बाल आए तो आपके भी आएंगे। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।